हाय फ्रेंड्स, मेरा यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज मैं Dream 11 में फ़ुटबॉल की टीम देने जा रहा हूँ, जो मेरा अपकमिंग मैचेस है Premiere Leaugh का, Southampton vs Tottenham Hotspur के, मैं वही टीम अपडेट करूँगा friends. Southampton and Tottenham Hotspur will face each other in the Premier League at St Mary's Stadium. Southampton in the round second match. Southampton are improving themselves in recent years and finished at 11th place last season. तो अपने को काफ़ी इम्प्रूव किया है और अगला पिछले सीज़न ग्यारह नंबर स्थान पे हासिल किया था। They are weak at the back as compared to their nearby ranked teams last season, but they were offensively. अपना जो बैक है वो काफ़ी वीक है compare nearby rank teams last season. They were one of the best performing teams in the league after the COVID break and they lost just one match out of the last eight matches. तो कोविड के जो ब्रेक हुए थे उनमें से आठ मैच खेले थे, जिसमें से सिर्फ एक मैच हारे थे। Their opening match was disappointing as they lost to Crystal Palace by zero one. इस सीज़न में फर्स्ट मैच हार चुका है क्रिस्टल पैलेस के साथ एक जीरो से। They suffered their second consecutive loss as they fall to zero two defeat to Brentford in the EFL Cup match. और ईएफएल कप का मैच में भी दो जीरो से हार मिली है ब्रेंटफोर्ड के खिलाफ। तो दो मैच लगातार हार मिल चुका है Southampton को। Tottenham Hotspur played very badly before the break last season and was struggling below the Europa League spot, but they bounced back after the break and finished with a spot in the Europa League at sixth place. Tottenham Hotspur काफ़ी ख़राब गेम खेले हैं पिछले सीज़न, लेकिन कोविड ब्रेक के बाद काफ़ी लाजवाब खेले हैं और यूरोपा लीग का जो स्पॉट है वो हासिल किया छः नंबर स्थान हासिल के बाद। In the last seven matches in the league, they lost only once and produced six positive result. तो पिछले सात मैचों में छः मैच काफ़ी अच्छा खेले, पॉजिटिव रिजल्ट उनको मिला, लेकिन एक मैच सिर्फ हारी है। In the four friendly matches they won three and lost match against Watford by one two score line. तो जो फोर फ्रेंडली मैच खेले थे जिसमें से चार मैच खेले थे, जिसमें से तीन मैच जीते और एक मैच वाटफोर्ड के साथ दो एक से हार गया था। They lost against Everton in the league opener match, but they do head to into the clash after a win after Lokomotiv Plovdiv in the Europa League match. They are favourite to win this match.
तो इस साल अभी तक ये सीज़न फर्स्ट मैच हार चुका है एवर्टन के साथ। 61 मिनट में कल्फर्ट लुइन ने गोल मारा था एवर्टन के लिए और मैच हार गया था Tottenham Hotspur टोटली। लेकिन जो यूरोपा लीग का जो मैच चल रहा है क्वालिफिकेशन का, उसमें से लोकोमोटिव प्लोडिव को हरा के जीत चुका था यूरोपा लीग क्वालिफिकेशन। तो स्टेज चल रहा है उन वहाँ पर। तो आज का मैच फेवरेट है Tottenham Hotspur. रिसेंट जो फॉर्म है Southampton के पांच मैच खेले थे, जिनमें से दो मैच हार चुका है। यहाँ पर जो Tottenham Hotspur के हक पिछले पांच मैचों में तीन जीत, एक हार और एक ड्रॉ है। इंजरीज एंड सस्पेंशन Southampton की तरफ से स्टुअर्ट आर्मस्ट्रॉन्ग, Tottenham Hotspur की तरफ से जाफपेट तनागना। प्रोबेबल playing 11 Southampton की तरफ से गोलकीपर मिक थर्टी काफ़ी अच्छा खिलाड़ी है, बार्टन, वेस्टन, स्टीफेंस, वाकर, पीटर्स काफ़ी अच्छा डिफेंडर है। डिजेनपो, रोमेयो, वाट प्राउस, स्मॉल बोन काफ़ी अच्छा मिडफील्ड में है, ये काफ़ी अच्छा है वाट प्राउस। फिर यहाँ पर से स्ट्राइकर में इंग्स काफ़ी लाजवाब खिलाड़ी है, लॉन्ग काफ़ी बेहतरीन खिलाड़ी है। Tottenham Hotspur की तरफ से सब खिलाड़ी अच्छा अच्छा इंटरनेशनल खिलाड़ी है। Goalkeeper Hugo Lloris, Davis, Dier, Alderweireld, Doherty काफ़ी अच्छा डिफेंडर है। Celso, Hojbjerg, Ndombele, Heung-min Son, Kane, Lucas Moura ये तीनों खेलेंगे स्ट्राइकर पे। काफ़ी अच्छा है ह्यूमिनसन जो एशिया का नंबर वन स्ट्राइकर है। और यहाँ पर से लुकास मोरा, हैरी केन काफ़ी अच्छा खिलाड़ी है। तो काफ़ी बेहतरीन खिलाड़ी है Tottenham Hotspur का। Southampton की काफ़ी अच्छा खिलाड़ी है, लेकिन थोड़ा सा सिक्सटी फोर्टी चांस होगा Tottenham Hotspur के लिए। तो फ्रेंड्स मैं टीम देने जा रहा हूँ Southampton vs Tottenham Hotspur के। गोलकीपर के पिक करूँगा मैं यहाँ पर से मिक थर्टी को, आपके पास चॉइस होगा आप हुगो लॉरिस को ले सकते हो। यहाँ पर से पिक करूँगा फर्स्ट Tottenham Hotspur के डोहाटी को, एरिक डायर को, डेविस को और यहाँ पर से पिक करूँगा अल्डरवेल्ड को। ये चार डिफेंडर मैं पिक करूँगा Tottenham Hotspur के लिए। अब यहाँ पर से मिडफील्डर का चॉइस मैं पिक करूँगा लुकास मौरा, यहाँ पर से पिक करूँगा वाट प्राउस जो काफ़ी अच्छा खिलाड़ी है, और यहाँ पर से पिक करूँगा यहाँ पर से एक रोमियो को पिक करूँगा Southampton की तरफ से। स्ट्राइकर पे पिक करूँगा हैरी केन को, ह्यूमिन सन को और इंग्स को। ये तीन खिलाड़ी को मैं टीम में पिक करूँगा। कैप्टन और वाइस कैप्टन को जो पिक आएगा वो रहेगा, कैप्टन में यहाँ पर से ह्यूमिन सन को बनाऊंगा, हैरी केन को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। ये रहेगा मेरा फाइनल टीम गाइस। आदर जो कैप्टन वाइस कैप्टन रहेगा वो रहेगा किंग्स, वाट प्रॉस, किसी एक को कर सकते हो। ग्रैंड लीग में जाओ तो captain vice captain Tottenham Hotspur का डिफेंडर को करना फ्रेंड्स। लेकिन इंग्लिश Premiere Leaugh में काफ़ी बड़ा बड़ा घटन घट रहा है। पिछले मैच में क्रिस्टल पैलेस ने हरा दिया था मैनचेस्टर यूनाइटेड को तीन एक से। सब ने सोचा था मैनचेस्टर यूनाइटेड जीतेगा या ड्रॉ करेगा, कोई तो एक, लेकिन कोई नहीं सोच सकता है तीन एक से हार चुका है। काफ़ी अच्छा खेला टीम, काफ़ी पूरा फॉर्म वाला टीम हार चुका है क्रिस्टल पैलेस। तो इंग्लिश Premiere Leaugh फुटबॉल में कुछ भी हो सकता है। लीड्स यूनाइटेड काफ़ी बेहतरीन खेल रहा है, तो कुछ भी हो सकता है फ्रेंड्स। Southampton भी अच्छा खेल लेता, अगर अच्छा प्रदर्शन किया तो आज के काफ़ी अच्छा टीम है Southampton. तो फ्रेंड्स आज के लिए यहाँ पर ही फ्रेंड्स, मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो फ्रेंड्स लाइक कीजिए, कोई जानने के लिए जरूर कमेंट कीजिए, मैं कमेंट का रिप्लाई दे दूंगा। और मेरा वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। ऐसे ही मैं टीम डालते रहूँगा फ्रेंड्स। ये मेरे यूट्यूब चैनल का फाइनल टीम है और फाइनल अपडेट टीम मेरा टेलीग्राम चैनल पर डालूंगा। जो भी टीम मेरा यूट्यूब चैनल पर डालता हूँ वही टीम मैं टेलीग्राम चैनल पर दूंगा और डिस्क्रिप्शन चैनल में मेरा लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम चैनल का। तो आज के लिए अपने फ्रेंड्स ऑल the best आज के मैच के लिए, बाय।